नमस्कार, जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel important MCQ by Sandeep में। दोस्तों, UPTET गणित की तैयारी के क्रम में आज हम फिर से आपके सामने एक नया वीडियो लेकर आए हैं, जिसमें हमने पिछले वर्षों में पूछे गए कुछ प्रश्नों को सॉल्व करके दिखाया है। ये क्वेश्चन थोड़ा ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसीलिए इन वीडियो को लास्ट तक देखें तो इसमें जो भी प्रश्न आपको बताए गए हैं उनके सोल्यूशन आप अच्छे से सीख जाएंगे और ऐसे ही कोई भी प्रश्न आपकी परीक्षा में आ जाता है तो आपसे गलत नहीं होगा। इसीलिए इस वीडियो को पूरा लास्ट तक और अच्छे से देखें ताकि एक एक क्वेश्चन आपको समझ में आ जाए, क्योंकि ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और अगर आप UPTET, सीटेट या शिक्षक भर्ती की तैयारी कर रहे हैं तो ये सारे क्वेश्चन आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो को। वीडियो को शुरू करने से पहले एक निवेदन है, अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे का निशान जरूर दबा लीजिए ताकि ऐसे ही वीडियो के नोटिफिकेशन आपको लगातार मिलते रहे। शुरू करते हैं आज का वीडियो।
यहाँ पर जो पहला क्वेश्चन है, किसी संख्या में तीन बटे चार का दो बटे तीन चौबीस के बराबर है तो उस संख्या का एक बटे चार क्या होगा। तो यहाँ पर हमें उस संख्या का एक बटे चार निकालना, तो सबसे पहले वो संख्या निकाल लें। किसी संख्या में तीन बटे चार, यानी अगर हम x मान लें तो उसका तीन बटे चार का दो बटे तीन, का का मतलब है गुणा, का दो बटे तीन किसके बराबर है, चौबीस के बराबर है। अब यहाँ से हम x की वैल्यू निकाल लें, बाकी सबको नीचे वालों को ऊपर भेज दें, ऊपर वालों को नीचे भेज दें, तीन तीन यहीं काट लो, दो दूना ये यहाँ काट लो, ये नीचे है उधर जाएगा, x की वैल्यू आ जाएगी अड़तालीस। यहाँ पर पूछा जा रहा है उस संख्या का एक बटे चार क्या होगा, तो एक बटे चार निकाल लेंगे तो बारह आंसर आ जाएगा, ऑप्शन नंबर बी इसका सही उत्तर होगा। आगे देखते हैं अगला यहाँ पर जो प्रश्न है आपके सामने, तीन सौ अठहत्तर गुणे दो सौ छत्तीस गुणे चार सौ उनसठ गुणे तीन सौ बारह गुणे गुणनफल में इकाई का अंक क्या होगा। जब इकाई का अंक पूछ रहे हैं तो केवल इकाई का अंक ले लो, आठ छक्के होता है अड़तालीस, यहाँ पर हम आठ लेंगे, यहाँ पर है नौ तो आठ गुणे नौ करेंगे आएगा बहत्तर, यहाँ पर भी इकाई का अंक लेंगे, और यहाँ पर है दो तो यहाँ पर भी इकाई का अंक लेंगे, दो दूना चार, यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी सही उत्तर होगा। या एक बार इसको ऐसे भी करके देख लेते हैं, यह है आठ छंग अड़तालीस, आठ ले लिया, फिर ये आठ है, इसी आठ से नौ में गुणा करेंगे, आठ नौ बहत्तर होगा, दो ले लेंगे बहत्तर का इकाई अंक, इस दो से इस दो में गुणा करेंगे तो आएगा चार, ऑप्शन नंबर डी सही उत्तर। यहाँ पर जो अगला क्वेश्चन है, यदि किसी वस्तु का क्रय मूल्य उसके विक्रय मूल्य का तीन बटे दो है तो लाभ या हानि प्रतिशत निकालो। अब यहाँ पर ना हमें क्रय मूल्य दे रखा है ना विक्रय मूल्य दे रखा है, तो यहाँ पर अगर हम विक्रय मूल्य को क्या मान ले, सौ मान ले, तो हमारा क्रय मूल्य क्या हो जाएगा। क्रय मूल्य बोल रहे हैं तीन बटे दो है, सौ का तीन बटे दो अगर हम निकालेंगे तो ये आ जाएगा डेढ़ सौ। यानी विक्रय मूल्य है सौ और क्रय मूल्य है डेढ़ सौ, यानी हमने डेढ़ सौ में खरीदा है लेकिन बेच रहे हैं सौ में, तो निश्चित रूप से हमें हानि हो रही है। और हानि कितनी हो रही है, पचास रुपये। अब हानि है तो हानि प्रतिशत भी निकलेगा, और किसी का लाभ या हानि प्रतिशत निकालने के लिए क्या करते हैं, ऊपर लिखेंगे लाभ या हानि प्रतिशत और नीचे लिखेंगे विक्रय मूल्य गुणे सौ। ठीक है, हमें हानि कितनी हो रही है पचास की, विक्रय मूल्य है डेढ़ सौ का, लगा देंगे सौ। अब इसको डिवाइड कर लीजिए, तीन चला जाएगा और ये तैंतीस सही एक बटे तीन इसका आंसर आ जाएगा। और ये क्या है, तैंतीस सही एक बटे तीन, ये हानि है। ऑप्शन नंबर बी इसका सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखते हैं अगला प्रश्न क्या है। अगला क्वेश्चन है सात प्लस टू रूट टेन का वर्गमूल निकालना है। यहाँ पर वर्गमूल निकालना है, ध्यान रखिएगा। ऐसे क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए हमें क्या करना होता है, ये जो दस है इस दस को हमें ऐसे दो पार्ट में तोड़ना पड़ेगा कि जिसका मल्टीप्लाई करने पर तो दस आए लेकिन जोड़ने या घटाने पर सात आ जाए। तो वो कौन से नंबर्स हो सकते हैं, पाँच और दो। इन दोनों को जोड़ेंगे तो आ जाएगा सात और इन दोनों का गुणा करेंगे तो आ जाएगा दस। ध्यान से देखिएगा, पाँच और दो, तो यहाँ पर इसका आंसर क्या हो जाएगा, under root five plus under root two, यही इसका फाइनल आंसर हो जाएगा। और यहाँ पर कहीं पर ऑप्शन मिल रहा है, ऑप्शन नंबर सी इसका सही उत्तर हो जाएगा। क्लियर हो गई बात। यहाँ पर जो अगला क्वेश्चन है, दो संख्याओं के महत्तम समापवर्तक और लघुत्तम समापवर्तक क्रमशः बारह और बहत्तर हैं। यदि इन संख्याओं का योगफल साठ हो तो इनमें से एक संख्या क्या होगी। देखो, अगर ये बोल रहे हैं इन दोनों का योग साठ है, तो अगर हम मान लो पहली संख्या x मान लें तो दूसरी संख्या साठ माइनस एक्स हो जाएगी। और यहाँ पर आपको मासा दे रखा है बहत्तर, मासा दे रखा है बारह और लासा दे रखा है बहत्तर। तो यहाँ पर वही वाला रूल हम लोग लगा लेंगे, पहली संख्या गुणे दूसरी संख्या बराबर मासा गुणे लासा, इनका हमने कर दिया मल्टीप्लाई। अब इसको मल्टीप्लाई करोगे साठ एक्स माइनस एक्स स्क्वायर और बारह और बहत्तर का मल्टीप्लाई करोगे आएगा आठ सौ चौंसठ। ठीक है, बारह दूना चौबीस और बारह सत्ते चौरासी दो छियासी। अभी इसको इधर ले आओ तो हम लोग गुणनखंड के माध्यम से x की वैल्यू निकाल लेंगे। यहाँ पर साइन चेंज कर देते हैं, x square minus sixty x, ये इधर आ जाएगा आठ सौ चौंसठ इक्वल टू जीरो। अब यहाँ पर हमें साठ एक्स को ऐसे दो फॉर्म में तोड़ना है कि जोड़ने या घटाने पर साठ है और गुणा करने पर आठ सौ चौंसठ है। साथ ही साथ अब आप सोच रहे होंगे ये तो इतना बड़ा है, कैसे इसको सॉल्व करेंगे। तो यहाँ पर एक चीज़ देखो, इसका जो मासा है वो बारह है। ठीक है, तो जब हम इसको तोड़ेंगे तो बारह के गुणक में ही तोड़ेंगे, जैसे बारह दूना चौबीस, बारह तिया छत्तीस, बारह चौको अड़तालीस। तो यहाँ पर आप इसको डिसाइड कर सकते हैं कि कौन से दो नंबर ऐसे हो सकते हैं जिनका गुणा करने पर तो आठ सौ चौंसठ आए और जोड़ने या घटाने पर 60 आ जाए। तो आप अगर इसको करके देखेंगे तो ये लगभग आ जाएगा 24 और 36, ये 12 के गुणक में भी हैं और इन दोनों को जोड़ने पर 60 भी आ रहा है। और तीसरी बात, इनको जब गुणा कर रहे हैं तो 864 भी आ रहा है। तो इसको इसकी जगह रख देते हैं, माइनस साठ एक्स की जगह माइनस चौबीस एक्स और माइनस छत्तीस एक्स प्लस का आठ सौ चौंसठ इक्वल टू जीरो। अब जब इसको सॉल्व करेंगे तो x यहाँ से कॉमन लेंगे, x minus चौबीस, यही x minus चौबीस उठाकर यहाँ रख दो, यहाँ है x, यहाँ है माइनस छत्तीस एक्स, तो माइनस छत्तीस बाहर लिख दो इक्वल टू जीरो। एक ब्रैकेट में आ जाएगा x minus छत्तीस, दूसरे ब्रैकेट में आ जाएगा x minus चौबीस। तो यहाँ से आपने देखा x की जो वैल्यू निकल के आई छत्तीस आ गई और चौबीस निकल के आ गई, यानी यहाँ पर एक संख्या पूछ रहे हैं, हमने यहाँ पर दोनों निकाल ली। अब यहाँ पर बोल दो कौन सी संख्या है, छत्तीस से चौबीस कहीं ऑप्शन में दिख रहा है, ऑप्शन नंबर बी इसका सही उत्तर हो जाएगा। क्लियर हो गई बात। अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन यहाँ पर है, किसी कमरे की चारों दीवारों का कुल क्षेत्रफल 660 मीटर है और लंबाई उसकी चौड़ाई की दोगुनी है। चौड़ाई की दोगुनी है, अगर हम चौड़ाई को मान लें x तो हमारी लंबाई कितनी हो जाएगी, 2x हो जाएगी। साथ ही साथ यहाँ पर ऊंचाई आपको प्रश्न में दे रखा है कि 11 मीटर है। अब यहाँ पर चारों दीवारों का क्षेत्रफल वाला फार्मूला लगा दो। चारों दीवारों का क्षेत्रफल वाला फार्मूला क्या होता है, two L plus B into H. ठीक, चारों दीवारों का क्षेत्रफल दे रखा है 660, टू एल कितना दे रखा है टू एक्स, चौड़ाई कितनी है एक्स इंटू ग्यारह, इस ग्यारह दूना बाईस को उस तरफ।